Hello friends, welcome to my channel. आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्टॉक मार्केट में यूज होने वाले जार्गन्स या टर्म्स जो एवरी ट्रेडर या इन्वेस्टर को हमेशा पता होना चाहिए। बहुत सारे लोग जो मार्केट में नए नए आते हैं वो अक्सर बहुत से टर्म्स को नहीं जानते हैं या नहीं समझ पाते हैं और उनको इस वजह से यहाँ पर बहुत सी चीज समझ में नहीं आती है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम स्टॉक मार्केट में यूज होने वाली main main words and phrases जैसे कि bull, bear, intraday, swing, crash, correction और भी बहुत सारे टर्म्स को डिस्कस करेंगे और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सारे टर्म्स को सिंप्लीफाइड वे में एक्सप्लेन कर सकूं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपके मन में भी जो डाउट्स है वो क्लियर हो सके। तो बिना देर किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है bull market, bear market. Bull market वो टाइम होता है जब stocks के प्राइसेस कंटिन्यूअसली ऊपर बढ़ रहे होते हैं और बियर मार्केट वो टाइम होता है जब स्टॉक के प्राइसेस लगातार नीचे गिर रहे होते हैं। मार्केट में जो पर्सन स्टॉक प्राइसेस को लेकर ऑप्टिमिस्टिक होता है उसको बुल कहा जाता है और जो पर्सन स्टॉक प्राइसेस को लेकर पेसिमिस्टिक होता है मतलब कि नेगेटिव होता है उसको बियर कहा जाता है। अब आते हैं ट्रेंड पर। ट्रेंड मार्केट के डायरेक्शन को बोलते हैं। ट्रेंड तीन टाइप्स के होते हैं, up trend, down trend and sideways trend. जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है तो उसको हम अप ट्रेंड बोलते हैं और जब मार्केट नीचे जा रहा होता है तो हम उसको डाउन ट्रेंड बोलते हैं और जब मार्केट एक रेंज बाउंड होता है और उसी रेंज में मूव कर रहा होता है तो उसको हम साइडवेज ट्रेंड कहते हैं। जैसा कि आप पिक में देख सकते हैं, लेफ्ट साइड में ट्रेंड ऊपर के साइड है, राइट साइड में ट्रेंड नीचे के साइड है और मिडिल में मार्केट प्राइस एक रेंज में बाउंडेड ट्रेड कर रहा है तो उसे हम साइडवेज ट्रेंड कहते हैं। अब बात करते हैं ब्रोकर्स एंड स्टॉक एक्सचेंज की। ब्रोकर्स वो मीडिएटर होते हैं जो आपके बिहाफ पर कंपनी से शेयर्स को बाय या सेल करते हैं और स्टॉक एक्सचेंज वो प्लेस होता है जहां कंपनीज के शेयर लिस्टेड होते हैं और ट्रेड किए जाते हैं। अब जानते हैं कि आईपीओ क्या होता है। जब कोई company first time stock market में अपना शेयर्स लेकर आती है तब हम कहते हैं कि उस कंपनी का आईपीओ आया है। जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज का आईपीओ 1977 में आया था, मतलब कि रिलायंस के शेयर फर्स्ट टाइम 1977 में पब्लिकली ट्रेड हुए थे। राइट साइड में कुछ फेमस आईपीओ की लिस्ट है जैसे कि IRCTC, India Mart, Affle India, Prince Pipe, CSB Bank और एसबीआई कार्ड्स। अब आते हैं प्रोमोटर्स, एफआईआईज एंड डीआईआईज पर। प्रोमोटर्स वो लोग होते हैं जिन्होंने कंपनी को स्टार्ट किया होता है, वो कंपनी के पहले ओनर होते हैं। एफआईआईज वो इन्वेस्टर्स होते हैं जो फॉरेन के होते हैं और इंडियन मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। डीआईआईज वो इंडियन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं जो इंडिया की फाइनेंशियल मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं इंडेक्स। इंडेक्स सिंपल वर्ड्स में ग्रुप ऑफ stocks की बास्केट होती है। ये इसलिए बनाए जाते हैं ताकि किसी सेक्टर, कमोडिटी, करेंसी या बॉन्ड के ग्रुप करके इजीली ट्रैकेबल बनाया जा सके। इंडिया के कुछ मेजर इंडेक्स है जैसे कि सेंसेक्स जो बीएसई पर लिस्टेड टॉप 30 कंपनी की बास्केट है, nifty 50 जो एनएसई पर लिस्टेड टॉप 50 stocks की बास्केट है, nifty 100 जो टॉप 100 की बास्केट है, banknifty जो सारे बैंकिंग stocks की एक बास्केट है, उसी तरह nifty pharma, metal, auto, NSE पर लिस्टेड फार्मा, मेटल्स और ऑटो stocks की बास्केट है। अब आते हैं लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजीशन पर। जब आप किसी स्टॉक की मूवमेंट को लेकर बुलिश होते हैं और आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि फ्यूचर में स्टॉक के प्राइसेस पिकअप करेंगे और ये डिसाइड करके आप एक बाय साइड का ट्रेड लेते हैं तो इसको कहेंगे कि आप वो स्टॉक में लॉन्ग है। और ठीक इसका अपोजिट, अगर आप कोई स्टॉक की मूवमेंट को लेकर बियरिश है और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फ्यूचर में स्टॉक के प्राइसेस नीचे जाएंगे और ये डिसाइड करके आप एक सेल साइड का ट्रेड लेते हैं तो इसको कहेंगे कि आप वो स्टॉक में शॉर्ट हैं। अब जानते हैं पोर्टफोलियो क्या होता है। शेयर बाजार में portfolio means list of stocks जो आपने इन्वेस्टमेंट करके ओन किए हैं। जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं, नीचे पिक में दिखाए गए है कि आप किस किस सेक्टर में और कितना कितना परसेंट में इन्वेस्ट किए हैं, यही पोर्टफोलियो होता है। अब हम आते हैं नेक्स्ट टर्म पर जो है OHLC, open high low close. ये चार टर्म्स एक स्टॉक के प्राइस मूवमेंट को बताते हैं। ओपन प्राइस मतलब वो फर्स्ट प्राइस जब एक स्टॉक सुबह ओपन होता है।
और क्लोज मींस वो लास्ट प्राइस जब स्टॉक इवनिंग में क्लोज हुआ है। हाई और लो प्राइस वो होता है जो स्टॉक अपने पूरे दिन के मूवमेंट में हाई पॉइंट या लो पॉइंट टच किया होता है। जैसे कि आप राइट साइड की फिगर में देख सकते हैं, एक स्टॉक कम प्राइस में ओपन हुआ, उसके बाद वो पूरे दिन एक लो बनाता है और एक बहुत ऊपर जाकर हाई भी बनाता है और लास्ट में इवनिंग में ओपन से ज्यादा प्राइस में क्लोज हो जाता है। तो ये ग्रीन या बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन करता है और हम ये कंक्लूड करते हैं कि आज मार्केट बुलिश था, मतलब कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी थी। अब जानते हैं बिड, आस्क और लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या होता है। बिड प्राइस वो प्राइस होता है जिस पर एक बायर स्टॉक को बाय करना चाहता है और आस्क प्राइस वो प्राइस होता है जिस पर एक सेलर एक स्टॉक को सेल करना चाहता है और लास्ट ट्रेडेड प्राइस वो प्राइस होता है जिस प्राइस पर अभी अभी लास्ट ट्रेडिंग हुई है। अब हम आते हैं करेक्शन और क्रैश पर। जब स्टॉक मार्केट में 10 से 15% का फॉल आता है तो उसको हम करेक्शन कहते हैं, और जब किसी सडन और पैनिक की वजह से मार्केट में 20% या उससे ज्यादा का फॉल आता है तो उसको हम मार्केट क्रैश कहते हैं। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, लेफ्ट साइड में जो रेड बॉक्स है वो क्रैश को डिनोट कर रहा है और उसमें फॉल बहुत ज्यादा है, और उसके बाद के दो ग्रीन बॉक्सेस करेक्शन को डिनोट कर रहे हैं क्योंकि उनमें छोटे प्राइस का फॉल आया है। अब बात करते हैं इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग की। जब आप किसी स्टॉक को सेम डे में बाय करके सेम डे में ही सेल कर देते हैं तो उसको हम इंट्राडे कहते हैं, और जब हम कोई ट्रेड आज बाय करके कुछ दिन बाद या कुछ वीक्स बाद या कुछ मंथ बाद सेल करते हैं तो हम उसको स्विंग ट्रेडिंग कहते हैं। अब आते हैं पोजीशन एंड स्क्वायर ऑफ पर। जब हम किसी स्टॉक को बाय या सेल कर रहे हैं एक पार्टिकुलर डे पर, तो हम ये बोलते हैं कि हमने एक स्टॉक में पोजीशन ली है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप टीसीएस की दो क्वांटिटी खरीदी है तो इसका मतलब है कि आप टीसीएस में पोजीशन ली है। और जब हम अपनी ओपन की हुई पोजीशन मतलब कि ली हुई ट्रेड को कैंसिल आउट करते हैं तो उसको हम स्क्वायर ऑफ कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल वही टीसीएस के stocks आपने सेम डे में सेल कर दिए तो हम ये कहेंगे कि आपने अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ कर दिया। अब हम बात करते हैं कि लिवरेज क्या होता है। लिवरेज को आप एक टेम्पररी लोन समझ सकते हैं जो आपको आपका ब्रोकर प्रोवाइड करता है, जिसकी हेल्प से आप छोटे अमाउंट से भी 8 से 10 गुना ज्यादा बड़ा क्वांटिटी उठा सकते हैं। पर अगर आप बिगिनर हैं तो आपको ज्यादा लालच नहीं करना चाहिए और लिवरेज नहीं लेना चाहिए, जितना पॉसिबल हो सके अपने पैसे से ही ट्रेड करें। अब हम आते हैं डिविडेंड क्या होता है। डिविडेंड कंपनी का वो प्रॉफिट होता है जो कंपनी आपको अपने एज ए शेयर होल्डर आपको देती है। इसको आप रिवार्ड्स की तरह समझ सकते हैं। ये कंपनीज आपको उनके शेयर्स में इन्वेस्ट करने के बदले रिवार्ड्स के रूप में देती हैं। अब हम आते हैं आखिरी टर्म पर जो है सर्किट्स। आपने बहुत बार सुना होगा कि मार्केट में सर्किट लग गया या किसी स्टॉक में सर्किट लग गया, तो आइए इस बारे में बात करते हैं। सर्किट एक मैक्सिमम परसेंटेज होता है जो कि स्टॉक या इंडेक्स एक दिन में ऊपर या नीचे हो सकता है। ये दो टाइप का होता है, upper circuit and lower circuit. Upper circuit means एक स्टॉक एक पार्टिकुलर डे पर कितना ऊपर जा सकता है, ये एक डिसाइडेड परसेंटेज होता है। उसी तरह लोअर सर्किट भी एक डिसाइडेड परसेंटेज होता है कि एक स्टॉक एक दिन में कितना नीचे जा सकता है। सर्किट लिमिट इसलिए बनाई जाती है ताकि कोई भी स्टॉक एक दिन में किसी बैड न्यूज की वजह से बहुत ज्यादा न गिर जाए या फिर कोई बहुत अच्छी न्यूज से बहुत ज्यादा न उठ जाए। ये मार्केट को कंट्रोल करने के लिए होती है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि मैंने किसी टर्म को मिस किया है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसका जवाब दे सकूं।
इस चैनल पर आप और क्या देखना चाहते हैं इसके लिए आप कमेंट करें, और हमारे कम्युनिटी पोस्ट पर हम वीकली क्विजेज स्टार्ट किया है हमने, तो आप उसे भी चेकआउट करके क्विज प्ले कर सकते हैं। Thank you.